इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर लीजिए, खाली स्थान पर राइट क्लिक कीजिए, क्वाड मेनू खुल जाएगा। इस क्वाड मेनू में एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक है क्लोन, जिसे हम कॉपी के नाम से भी जानते हैं। जैसे हम क्वाड मेनू में से क्लोन को सिलेक्ट करते हैं तो क्लोन के ऑप्शन की ये विंडो खुल जाती है। क्लोन विंडो में सबसे पहला ऑप्शन कॉपी का है। मान लो आप किसी बिल्डिंग का एक पिलर बना रहे हो और उस बिल्डिंग के सभी पिलर एक जैसे हैं, तब आप पिलर बनाने के बाद बाकी पिलर की जगह उसकी कॉपी लगाओगे। तो मैं अभी यहाँ पर कॉपी को सेलेक्ट कर लेता हूँ और ओके का बटन दबा देता हूँ। अब मूव टूल से इस ऑब्जेक्ट को मूव करता हूँ। आपने देखा इस ऑब्जेक्ट के ठीक उसी जगह पर एक और कॉपी बन गई थी। ऑब्जेक्ट की इस कॉपी को हम डिलीट कर देते हैं। अपने इस ऑब्जेक्ट को एक बार फिर सेलेक्ट कर लेते हैं। इस बार आप अपने कीबोर्ड का शिफ्ट बटन दबाकर रखिए, मूव टूल से ऑब्जेक्ट को मूव कीजिए। अब माउस का बटन छोड़ दीजिए, फिर दोबारा वही विंडो खुल जाएगी, मगर इसमें एक नया ऑप्शन आ गया है नंबर ऑफ़ कॉपी का। जब हमने इसे क्वाड मेनू के थ्रू खोला था तो इसमें नंबर ऑफ़ कॉपी का ऑप्शन नहीं था। तो जब भी हमें कॉपी या क्लोन बनाना हो तो शिफ्ट के साथ मूव करना ही सबसे अच्छा ऑप्शन है। अब हमें इस ऑप्शन की जितनी कॉपी चाहिए उतने नंबर को हम यहाँ भर देते हैं और ओके का बटन दबा देते हैं। चलिए कंट्रोल जेड दबाकर पुरानी कमांड कैंसिल कर देते हैं। जो नए बच्चे 3ds Max सीख रहे हैं उसके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। याद रखो आप देश की इकाई हो, यदि आप अपनी स्किल बढ़ाते हो तो देश एक कदम आगे बढ़ जाता है।